हेलो फ्रेंड्स, तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैं अपने घर में नहीं हूं, तो जैसे मैं पहले वीडियोस अपलोड करता था वैसे अपलोड नहीं कर पाऊंगा। आवाज़ में भी थोड़ी सी आपको वॉल्यूम कम लगेगी क्योंकि अपने घर पे नहीं हूं तो उतना ज़ोर से नहीं बोल सकता हूं, उतना खुल के अपने एक्सप्रेशंस को नहीं बयां कर पाऊंगा। इसके बाद इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वॉल्यूम SBS 101 के बारे में, जिसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस के जवाब मिले हैं। तो आइए फिर शुरू करते हैं। ओडा सर से जो सबसे पहला सवाल पूछा गया वो सवाल ये था कि जैसा कि हम लोग किलर को जानते हैं, उसने स्माइली फ्रूट खाया है लेकिन उसे कोई भी पावर नहीं मिली है, तो अगर उसे पावर मिलती तो उसका ट्रांसफॉर्मेशन कैसा होता। तो ओडा सर ने उसका ट्रांसफॉर्मेशन हमें बना के दिखाया है, जैसा कि आप लोग देख भी सकते हो। इसके बाद बात कर लेते हैं फ्रैंकी की। ओडा सर से फ्रैंकी के बारे में पूछा गया है कि जब वो अपने फिफ्टीज़ या फिर सेवेंटीज़ में होगा तो वो देखने में कैसा होगा, तो ओडा सर ने उसको भी बना के हमें दिखाया है। इसके बाद जो सवाल पूछा गया था वो ये है कि किंग पूरे ऊपर से नीचे तक कपड़े पहनता है, एकदम पैक कपड़े पहनता है, तो जब उसे खाना खाना होता है तो क्या वो अपने कपड़े उतार देता है? तो यहाँ पर ओडा सर ने हमें बताया है किंग को अगर खाना खाना होता है तो वो क्या करता है, अपनी जोन फॉर्म में आता है जिससे उसकी चोंच बनती है और वो उस चोंच की मदद से खाना खा लेता है, जिस वजह से उसे अपने कपड़े नहीं उतारने होते हैं। इसके बाद जो सवाल पूछा गया था वो ये था कि अगर आप YouTube पर देखोगे तो आपको वन पीस की काफ़ी सारी वीडियो मिलेंगी, तो क्या आप भी YouTube पर उनकी वीडियो देखते हो? तो उन्होंने बोला कि मैंने काफ़ी जनों की वीडियो देखी है, लेकिन अब वो YouTube पर कोई भी थ्योरी वीडियो या फिर वन पीस से रिलेटेड कोई भी वीडियो नहीं देखते हैं, लेकिन हाँ वो लोगों की नॉलेज से बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हैं। इसके बाद उनसे सवाल पूछा गया कि शिमित्सुकी उशिमारू क्या वो ज़ोरो के फादर हैं, क्योंकि अगर आप लोग बहुत ध्यान से चैप्टर्स को पढ़ोगे तो ये उसका पिताजी लगता है। तो यहां पर ओडा सर ने बोला है कि शिमित्सुकी उशिमारू ज़ोरो के फादर नहीं हैं। ओनीमारू ने जब ज़ोरो को पहली बार देखा था और उससे सुसुई चुराई थी तो उन्हें ज़ोरो एकदम उशिमारू जब जवान था वैसा ही लगा था, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है कि ये उसके फादर हैं। ये सीन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट है, इसलिए इनके नाम आपको स्टोरी में भी नहीं बताए जाएंगे, ये बस आपको यहां पर रिवील कर दिए गए हैं। इसके बाद जो शिमित्सुकी उशिमारू था वो दामियो रिंगो का था। इसके बाद आता है फुगेसु ओमी शुबी जो कि दामियो ऑफ कीबी है। इसके बाद उजुकी टेम्पुरा जो कि दामियो ऑफ उडोन है। इन तीनों को बीस्ट पायरेट्स ने हरा दिया था। इसके बाद जो कि सबसे भारी भरकम सवाल था कि शैंक्स के क्रू के हमें थोड़े से मेंबर्स का नाम बताया गया है, लेकिन बाकियों का नाम नहीं बताया गया है। जैसे कि हमें शैंक्स का नाम पता है, लकी रॉक्स का नाम पता है, बेन बैकमैन का पता है, याशोप का पता है, इन चारों का ही नाम हमें बता दिया गया है, लेकिन बाकियों का नाम नहीं बताया है। तो अब ओडा सर ने वॉल्यूम SBS में इनके नाम भी हमें बता दिए गए हैं। इस बंदे का नाम है लाइम जूस, इस बंदे का नाम है बॉन्क पंच, और जो ये बंदर बैठा है इसका नाम है मॉन्स्टर, इसका नाम है बिल्डिंग स्नेक, इसका नाम है होंगू और इसका नाम है हाउलिंग गैस। ये जितने नाम मैंने लिए हैं या तो ये ऑफिसर हैं या फिर ये एग्जीक्यूटिव हैं। रॉक स्टार ताकतवर हो सकता है, लेकिन एक बात ध्यान रखिए कि ये ना ही ऑफिसर है और ना ही एग्जीक्यूटिव है। तो ये था शैंक्स का पूरा क्रू जिसका नाम रिवील कर दिया गया है। तो मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।